Champions Trophy 2025 को लेकर जो जंग भारतीय मीडिया की जानिब से शुरू की गई थी और भारतीय मीडिया ने ही सबसे पहले यह बताया था कि चूंकि भारतीय क्रिकेट टीम पाकिस्तान खेलने के लिए नहीं आ रही तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मजबूरन Champions Trophy 2025 hybrid model के तहत करवानी पड़ेगी और Bcci जो फाइनल डिसीजन ICC को लिख कर देगा वही ICC करने के ऊपर मजबूर होगा। लेकिन अब जिस तरह से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ICC और भारतीय क्रिकेट बोर्ड को आंखें दिखाई हैं, तो इस चीज को लेकर भारतीय मीडिया जो पहले दिन यह कह रहा था कि पाकिस्तान HYBRID MODEL के तहत करवाएगा, अगर पाकिस्तान नहीं मानेगा तो Champions Trophy 2025 Pakistan से छीन ली जाएगी। और फिर भारतीय मीडिया ने ही यह कहा कि Champions Trophy 2025 जो है वो भारत के अंदर करवाई जा सकती है और Bcci के अंदर इस चीज को लेकर जो डिस्कशन है वो शुरू हो चुकी है। लेकिन अब जो MOHSIN NAQVI साहब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने स्टेटमेंट दी है Champions Trophy 2025 के HYBRID MODEL को लेकर, तो इस चीज के ऊपर भारतीय मीडिया ने जो रिपोर्टिंग की है उसके मुताबिक पाकिस्तान की जो तारीखी जीत है वो हो चुकी है। और वो Jay shah साहब जिनके बारे में भारतीय मीडिया का यह ख्याल था कि ये पाकिस्तान को जमीन बोस कर देंगे, अब उसी Jay shah के बारे में भारतीय मीडिया, भारतीय एंकर्स ये कहने पर मजबूर हो चुके हैं कि Jay shah की गर्दन के अंदर जो अकड़ थी, यानी कि जो गरूर था, वो अब ना सिर्फ जमीन बोस हुआ है बल्कि जो जमीन की गहराइयां हैं वहां पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से इसको दफन कर दिया गया है। सो Champions Trophy 2025 के ऊपर क्या फाइनल BREAKTHROUGH देखने को मिल रहा है और चैंपियंस ट्रॉफी का जो शेड्यूल है वो कब अनाउंस किया जाएगा, ये वो डिटेल्स हैं जो आज की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके अलावा घंटी वाला बटन जो है उसे भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुंच सके। इसके अलावा हमारा ये चैनल चूंकि शैडो बैन का शिकार हो रहा था और आप लोगों ने पिछले एक वीक के अंदर जो स्पोर्ट्स शो की है इस चैनल के साथ जो मोहब्बत अपनी शो की है उसकी वजह से ये चैनल ऑलमोस्ट जो शैडो बैन है उससे बाहर निकल चुका है। और अब फाइनल जनाब जो डेज चल रहे हैं तो इनके दौरान आपने मेक श्योर करना है कि आप दोबारा जो कमेंट सेक्शन है उसके अंदर अपनी जो कीमती राय है वो लाजमी शेयर करें, आप, आपके जो क्वेश्चंस हैं वो शेयर करें ताकि उनको मैं आंसर करूं। और अगर आप ये समझते हैं कि आपके पास कोई क्वेश्चन नहीं है या कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकें, तो एटलीस्ट जनाब जो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा है वो लगाकर जहां से, जिस इलाके से, जिस मुल्क से आप ये वीडियो देख रहे हैं उसको कमेंट सेक्शन के अंदर डाल दीजिएगा। इसके अलावा वीडियो को लाइक लाजमी करना है और आपके जो दोस्त अहबाब क्रिकेट को देखना चाहते हैं, क्रिकेट व्लॉग सुनना चाहते हैं या क्रिकेट की जो लेटेस्ट न्यूज है उनसे बाखबर रहना चाहते हैं तो उनके साथ आ, इस वीडियो का जो लिंक है वो भी शेयर कर दीजिएगा। अब आते हैं Champions Trophy 2025 के ऊपर, और इस वक्त वो भारतीय एंकर जो पाकिस्तान के सबसे खिलाफ समझा जाता है, हालांकि रिसेंट डेज के अंदर विक्रांत गुप्ता को लेकर बहुत ज्यादा डिस्कशन हुई है, लेकिन न्यूज 24 स्पोर्ट्स का वैभव भोला जो है वो अपनी हर वीडियो के अंदर एंटी पाकिस्तान जो जहर है वो उगलने से बाज नहीं आता। और वैभव भोला के ही मुताबिक Champions Trophy 2025 भारत ने पाकिस्तान से छीन ली थी, लेकिन अब जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं उनको देखकर वैभव भोला जो न्यूज 24 स्पोर्ट्स के ऊपर एज एन एंकर काम करते हैं, उन्होंने ये व्लॉग किया है और इस व्लॉग के अंदर ये कहा है कि जनाब जो ICC है वो अब पाकिस्तान और भारत को एक टेबल के ऊपर बिठा रहा है और कुछ लोग कुछ दो की पॉलिसी के ऊपर अब Champions Trophy 2025 जो है वो खेली जाएगी। और जो सबसे बड़ी बात वैभव भोला की इस वीडियो से मैंने अखज़ किया है वो ये है कि पाकिस्तान को आंखें दिखाने वाला जो भारतीय मीडिया है और जो भारतीय क्रिकेट बोर्ड है उनका गुरूर दफन हो गया। अब Champions Trophy Hybrid Model पर खेली जाए या पूरी की पूरी पाकिस्तान के अंदर खेली जाए, लेकिन एक बात कंफर्म हो चुकी है कि जो समझते थे कि क्रिकेट की सुप्रीम बॉडी ICC उनके कहने के ऊपर चलेगा और पाकिस्तान को जनाब तिगनी का नाच नचाएगा, अब वो खुद चूंकि तिगनी का नाच नाचने पर मजबूर हुए हैं तो उन्होंने ICC को यह कहा कि भाईजान मेहरबानी करें हमें एक ज्वाइंट टेबल के ऊपर बिठाएं और कुछ लोग कुछ दो की पॉलिसी के ऊपर हम काम करते हैं ताकि हमारी भी इज्जत बच जाए, जो हमने अपनी आवाम को चूरन बेचना है, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की भी इज्जत बच जाए। और वैभव भोला की जो न्यूज 24 स्पोर्ट्स के ऊपर वीडियो शेयर हुई है इसके अंदर उन्होंने कहा है कि जनाब जो ICC है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और Bcci को टेबल के ऊपर बिठाकर HYBRID MODEL के ऊपर कन्विंस कर रहा है कि जनाब जो भारत के मैचेस हैं वो पाकिस्तान से बाहर हो जाए और बाकी सारे मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर खेले जाएंगे। अगर भारतीय टीम सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं करती तो इस सूरत हाल में भी जो जनाब बाकी सेमीफाइनल और फाइनल होंगे, जिनके बारे में इनिशियली ये कहा गया कि उनको पहले ही पाकिस्तान से बाहर मूव आउट कर दिया जाए, वो भी पाकिस्तान के अंदर खेले जाएंगे। लेकिन अभी तक जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है उन्होंने HYBRID MODEL के ऊपर जो खामी है और जो जनाब भारतीय क्रिकेट बोर्ड का और ICC का ये जनाब जो एक पाकिस्तान को लॉलीपॉप दिया गया है, इसके ऊपर हमायत जाहिर नहीं की। और दूसरी बात जो वैभव भोला ने अपने व्लॉग के अंदर की वो ये है कि ICC ने जो बीसीसीआई के कुछ लोग आ, लोग और बीसीसीआई के कुछ एंकर्स, अब बीसीसीआई के एंकर्स लफ्ज सुनने में बड़ा अजीब लगता है, लेकिन जो पिछले दिनों में भारतीय एंकर्स काम कर रहे थे वो एक्चुअली मीडिया का काम नहीं था, बल्कि वो बीसीसीआई का काम था। इसीलिए मैंने भारतीय जो भारतीय क्रिकेट बोर्ड के एंकर्स है ना वो बोला है। तो जनाब जो बीसीसीआई के एंकर्स ने कहा था ना कि बीसीसीआई के अंदर अब ये सोच डेवलप हो चुकी है कि चैंपियंस ट्रॉफी भारत होस्ट कर ले, तो ICC ने भारत को बता दिया कि आप तीन कंसेक्यूटिव जो इवेंट्स है ना वो होस्ट नहीं कर सकते। अब तीन कंसेक्यूटिव से मुराद यह है कि ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 इंडिया ने होस्ट किया, फिर चैंपियंस ट्रॉफी 2025 अगर इंडिया को मिलती और उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत ने होस्ट करना था, तो ये भारत के लिए बहुत बड़ा जनाब जो एक सरदर्द है वो बन सकता था। और इसके अलावा ICC के जो अपने बोर्ड मेंबर्स हैं वो भी ICC के खिलाफ बगावत कर सकते, तो इसलिए जो Bharat as a champions trophy venue था उसके ऊपर तो सिरे से जो काटा है वो ICC ने लगा दिया है। और अभी भारतीय मीडिया ये खबर भी दे रहा है कि ICC जो है वो श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड और साउथ अफ्रीकन क्रिकेट बोर्ड जो है उसके साथ राब्ते में आ चुका है और इन दोनों मुल्कों के अंदर अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड राजी नहीं होता तो चैंपियंस ट्रॉफी जनाब करवाई जा सकती है। लेकिन इस बात के ऊपर अभी भी मेरा ये जनाब इंफॉर्मेशन भी है और मेरा ये यकीन भी है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड राजी नहीं होगा। और जो 2012 में पाकिस्तान और इंडिया को ICC इवेंट्स में सेम ग्रुप में रखने का कारनामा शुरू हुआ था वो ब्रॉडकास्टर्स की वजह से हुआ था। और अभी जो तीन इशारिया दो बिलियन डॉलर्स की डील है 2024 से लेकर 2027 तक के इवेंट्स की, इस डील में नंबर वन चीज ये है कि 100 मिलियन डॉलर्स का जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उन्होंने ICC के सामने ये दावा किया है कि वो वेव ऑफ किए जाएं। इसके अलावा एक और जो ब्रॉडकास्टर्स ने ICC के गर्दन के ऊपर एक चाकू रखा है, उसमें यह कहा है कि जनाब रेवेन्यू उतना जनरेट नहीं हो रहा जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा था। सो जो ब्रॉडकास्ट की डील है उसमें मजीद जो मिलियन डॉलर्स हैं वो वेव ऑफ किए जाएं। और अगर इसी दौरानिए के अंदर Pakistan versus India match cancel हो जाता है या पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी से अपने आप को पुल आउट कर लेती है, तो देन जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उनका केस मजीद स्ट्रांग हो जाएगा और ICC को जनाब जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उनके साथ रीनेगोशिएट करना पड़ेगा, जहां पर ब्रॉडकास्टर्स की जो डिमांड है वो मानी जाएगी। और ICC चूंकि ये चीज जनाब अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए इंडिया पाकिस्तान सेम टेबल के ऊपर बिठाए जाएंगे। और अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, मैं अगेन कह रहा हूं, अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भारतीय क्रिकेट बोर्ड या इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की जानिब से जो लॉलीपॉप मिलेगा और या जो ट्रक की बत्ती मिलेगी उस ट्रक की बत्ती के पीछे लग गया तो उसी सूरत में Champions Trophy Hybrid Model के तहत खेली जा सकती है। और अगर पाकिस्तान रिजेक्ट कर देता है, जिस तरह से MOHSIN NAQVI साहब ने आज स्टेटमेंट दिया है, तो फिर भारतीय टीम को पाकिस्तान आना पड़ेगा। इसके अलावा जो डोजियर की एक रूदा सुनाई गई थी, इस डोजियर के बारे में अब भारतीय मीडिया ये दावा कर रहा है कि ICC को ये डोजियर भारत की जानिब से भेज दिया गया है, लेकिन अभी तक जो ICC के सोर्सेज हैं वो खामोश हैं और उनके मुताबिक डोजियर नहीं पहुंचा। और डोजियर के अंदर भारत लिखेगा क्या, ये जनाब अब, अ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होगी पाकिस्तान के हवाले से, और पाकिस्तान फिर उसका क्या जवाब देगा, एक नई टसल किस तरह से शुरू होगी, ये अगर आप डिटेल्स जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको Video पसंद है तो लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।